Xiaomi, Vivo, Oppo, Realme, Poco इन सभी बड़ी फोन कंपनियों के यूजर्स के साथ हो रहा है बहुत बड़ा धोखा। और यह धोखा जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखो। तो इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, मेरा नाम है सूरज विश्वकर्मा, आप देख रहे हैं Technical Vishwakarmaji चैनल, जहां पर आप सीखते हो, जानते हो कुछ गजब की नई चीजें। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही है जो आपने इस वीडियो के स्टार्टिंग में सुना और इस वीडियो के थंबनेल पे जो आपने पढ़ा वो बिल्कुल सही है। जी हाँ, ये बड़ी बड़ी कंपनियां, चाहे वो M I, Vivo, Oppo, Realme, Poco जैसी कंपनियां आपके साथ कर रही है धोखा और आपको पता भी नहीं चल रहा है। और मैं आज की इस वीडियो में वही आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आपके साथ ये बड़ी बड़ी कंपनियां धोखेबाजी कर रही है। तो चलिए जान लेते हैं क्या क्या धोखेबाजी कर रही है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूंगा दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप यहाँ पे नई नई चीजें, कुछ गजब गजब चीजें सीखते रहते हो और जानते रहते हो। और हो सके तो कमेंट करके बताना वीडियो कैसा है, कि किस तरह ये बड़ी बड़ी कंपनियां आपके साथ धोखेबाजी कर रही है। वीडियो को ध्यान से देखो और सुनो। इस वीडियो में मैं बोलूंगा इस वीडियो को लास्ट तक देखो, एकदम ध्यान से देखो और सुनो। और मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ किस तरह कंपनियां, बड़ी बड़ी chinese कंपनियां आपके साथ धोखेबाजी कर रही हैं। ये जितनी बड़ी बड़ी chinese कंपनियां M I, Vivo, Oppo, Realme, Poco, ये सब आपके साथ आपके डेटा के साथ खिलवाड़ कर रही हैं। दोस्तों देखा जाए बेसिकली हम जो है फोन परचेस करते हैं वो पंद्रह से बीस हजार तक के बजट में परचेस करते हैं और हमें इन बजट के अंदर बस इन्हीं कंपनियों के फोन हमको देखने मिलते हैं, जैसे M I, Vivo, Oppo, Realme, Poco, ये जितनी भी है सारी chinese कंपनियां। और आप सबको पता है इंडिया और china के बीच कितना छत्तीस का आंकड़ा चल रहा है और इन्हीं के कारण जो है कि अभी रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट ने 59 chinese एप्लीकेशन को बैन किया था। इस क्यों बैन किया था? इसलिए बैन किया था क्योंकि वो हमारे डेटा को चोरी कर रही थी। और ये फोन भी जो है chinese कंपनी के फोन, ये भी हमारे डेटा को चोरी कर रही है। और किस तरह चोरी कर रही है मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जब भी आप अपने फोन को लेते हो और जब परचेस करते हो, उसको ओपन करते हो, तो आपको फोन में एक कीबोर्ड मिलता है जो कि एम आई का कीबोर्ड रहता है या उसी फोन का कीबोर्ड रहता है, उसी कंपनी का कीबोर्ड रहता है। तो कीबोर्ड के जरिए आपको डेटा को चोरी करते हैं और आपको ट्रेस करते हैं। और किस तरह जब भी आप कुछ सर्च करते हो या कुछ भी आप टाइप करते हो, अपने फ्रेंड के साथ टेक्स्ट कर रहे हो या कुछ भी कन्वर्सेशन कर रहे हो, उसमें जो आप कीवर्ड यूज करते हो वो उसको ट्रैक करते हो, वो उसको सेव करते जाते हैं और उसी के हिसाब से आपको फिर वो एड भी दिखाते हैं। बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जैसे कि M I, Vivo, Oppo, Realme, Poco, ये सब आपको एड दिखाते हैं फोन के अंदर ही, जो कि नहीं दिखाना चाहिए। और आप जो सर्च करते हो, जो टेक्स्ट करते हो जिससे रिलेटेड, उसी के रिलेटेड आपको ये एड दिखाती है। पहली गलती तो ये है इन chinese मोबाइल के। और उसके बाद जो कि आप फोन नया नया लेते हैं तो आपको फोकट के फालतू ऐप पहले से प्री इंस्टॉल्ड आते हैं, जैसे हेलो जील ये, और उसके बाद बबल शूटर, कई सारे ऐसे गेम है जो कि आपको प्री इंस्टॉल्ड आते हैं जो कि नहीं आने चाहिए। और वो भी जो है कि chinese एप्लीकेशन है तो उसको भी हम आ, जो कि इंडियन गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है, फिर भी वो प्री इंस्टॉल होके आती है। और बहुत सारे यूजर्स ऐसे होते हैं जो हमसे बड़े हैं, उनको पता नहीं रहता है इन सारे एप्लीकेशन के बारे में कि ये chinese एप्लीकेशन है, और वो उनको मजे से यूज करते हैं और उनको पता नहीं रहता कि भाई chinese कंपनियां उनके साथ, उनके डेटा के साथ खिलवाड़ कर रही है। तो वो जो एप्लीकेशन है वो भी आपके डेटा को चोरी करते रहते हैं, वो आपको पता नहीं चलता है। और आप उसके बाद बात करते हैं security एक एप्लीकेशन है जहाँ पे आप अपने फोन को क्लीन करते हो। चलो मैं एक बात बताता हूँ, फोन भाई एकदम बढ़िया बना देते हो आप सब लोग, जैसे chinese कंपनियां है बड़ी बड़ी, छह जीबी रैम वाला, उसके बाद चौसठ जीबी इंटरनल, एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल, ऐसे जब इतने बड़े बड़े स्टोरेज दे देते हैं सारे फोन में, तो भाई वो क्लीनर जैसा एक मामूली एप्लीकेशन क्यों देते हैं? मैं बताता हूँ आपको क्यों देते हैं वो मामूली क्लीनर जैसा मामूली एप्लीकेशन। बेसिकली ये जो एप्लीकेशन लोग प्रोवाइड करते हैं ना हमें आ, क्ली, आ, क्लीनर जैसे, तो वो clean master करके एक एप्लीकेशन है जो कि बेसिकली वो chinese एप्लीकेशन है और वो भी 59 एप्लीकेशन के लिस्ट में शामिल है और उसको भी इंडियन गवर्नमेंट ने बैन किया क्योंकि वो भी डेटा को चोरी कर रहे थे इसलिए। तो जो क्लीनर एप्लीकेशन है जब आप उसको पहली बार ओपन करते हो तो आपसे कुछ permission मांगते हैं और एक ही जैसे आप उसको अलाउ करते थे कर देते हो तो आ, एक ही बार में आपके कई सारे चीजें को वो एक्सेस कर लेते हैं। और मैं आपको बताता हूँ क्या क्या चीजें आपके एक्सेस कर लेते हैं और उसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, जैसे कि आपका कैलेंडर, कॉन्टैक्ट्स, लोकेशन, माइक्रोफोन तक, और उसके बाद फिजिकल एक्टिविटी भी, और उसके बाद स्टोरेज, टेलीफोन वगैरह। अगर आपका जो नंबर वगैरह है वो सब वो चोरी कर सकते हैं या किसी को दूसरे को भी भेज सकते हैं और बेसिकली वो कर भी रहे हैं और हमने को पता भी नहीं चल रहा है। और जो हमारे फ़ोन की गैलरीज वगैरह है जो कि स्टोरेज को एक्सेस करते हैं, तो बेसिकली फ़ोन की गैलरी उनको एक्सेस करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और वो फ़ोन की गैलरी को जो आ, जो हमारे फोटोज रहते हैं उसको एक्सेस करके वो हमारे फोटोज का मिस यूज भी कर सकते हैं। तो यही मेन कमियां हैं इन बड़ी बड़ी कंपनियों के और ये हमारे डेटा को इसी तरह से चूस रहे हैं। तो दोस्तों मैं बस यही बोलने वाला हूँ इस वीडियो में, आ, जब भी आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो तो उसके जो है कि आ, जब वो permission मांगे तो आप अच्छे से पढ़ लीजिए भाई ये किस किस चीजों की permission मांग रहे हैं और आपके हिसाब से वो permission देना सही या नहीं है, तो आप एक बार सोच के ही permission दीजिएगा, क्योंकि अगर आप एक बार permission दे दोगे तो आप अपने डेटा के साथ हाथ धो बैठोगे, आप अपने डेटा के साथ खिलवाड़ कर बैठोगे। और ये बड़ी बड़ी chinese कंपनियां आज कर भी रही है, भले से बोल दे भाई हम मेड इन इंडिया है, लेकिन भाई ये है तो chinese कंपनी, और ये जो है भाई जो china की गवर्नमेंट है वो उन लोग के इशारों पे नाचती है, जितनी भी बड़ी बड़ी chinese कंपनियां हो तो वो भाई उनके हाथ में है, आपके एक चुटकी बजा के वो आपके पूरे डेटा को खा सकती है। तो इसीलिए मैं बोलूंगा कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो तो उसको एकदम अच्छे से चेक कर लो और कौन कौन से permission मांग रहे हो वो भी एक बार अच्छे से देख लो और देख के ही permission को उसको एक्सेस करने दो। तो इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और कमेंट करके बताओ और लोगों को शेयर करो, बताओ, ये ज्यादा से ज्यादा वीडियो शेयर होना चाहिए। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और सब्सक्राइब करने के बाद उस बेल के आइकन को दबा दो, उससे क्या रहेगा जितनी भी नई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो इसी के साथ मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।